बहुत इस्तकार जोग गुरुरुप गुरुस्वारे खालसा जी आउ सब्तो पहला गुरुप पाश्यादी बक्षिश पुईत्तर फते बलंद करिये स्तकार सायता खणा जी वाहिगुर्जी का खालसा वाहिगुर्जी की फते इतहास दे विच कोश कटनावा इमेदिया हुंदियाने जिननों जदो असी तारीख दे पन्याद उपर पढ़ दे आ ता ओ सैजे जे असी कह सकदे के पन्याद दे विच उननों अलाथ दिनने आ जा फिर पढ़ दे पढ़ दे अगे लंग जनने पर के वरी उनना दा तारीख दे विच बड़ा इतहास दे विच बड़ा एहम अस्थान होता है और एदे विच भी कोई शाकनी के जड़े बरतारे आज चपाप पर देने और वाले सम्में दे विच इनने इतहास पढ़ना है जदो सी पंजाब दी गल कर दे हैं जड़ी सरदार कपूर सिंग नैशनल परफेसर आफ सेखिजम जड़े नेरू ते गंदी दे वसाग का दिस ताय हुए ते अकाली देल दी दूर अंदेशी तो हीनी सोचतों परेशान सन वो अकसर कैवरी अपने अलिकतान दे विच अपने बोलान दे विच ए गल क्या करदे सी के पंजाब दा सिखान दे वलो पार तनु दिता हुए एक तोफा है सो गल के वल अठार मीं सदी दी नहीं है के अइमद शाह अबदाली जा नादर शाह जदो मी एस खिते दे विच लोग का नू लुटन दे वास्ते चाहे ओ जायदात सी चाहे एत्थों दी तांदावलत सी या फिर एत्थों दी इज्जते अजमत सी जदो मी ओनना लुटन वास्ते आउंदे ता सिख जड़े सी गे ओ एक तरह दे ना लोहे दा पहाड बन के खड़े हो जान्दे पारे गल केवल ती केवल अठार मीं सदी तक ही सीमत नहीं है जदो सी आज दे समय दे विच थोड़ा समा पहला पाव के उन्नी सो पैंठ दी स्तंबर दे विच जड़ी जांग होई जदो सी ओस जांग दे एक एहम कटना करमनू ओस जांग दे जर्नेल दे वलो लिखी होई रचना दे विच्चो पढ़ दे है ता सच जाने हो हरान हो जाइदा है कि जेकर सच मुझ वो शेर दिल सिख जर्नेल अपने सिर बसिर जहां कह सकते हो कि सारी जुम्मेवारी अपने सिर लेके इनना बड़ा फैसला ना करता ता शायिद आज ननकाड़ा साफ पंजा साब जा हूर गुरताम जिनना नू पंथ तोव शोड़े आ गया है उनना दी तरह सिरी दरबार साथ अमरे सर सिरी तरनतारन साब सिरी ख़डूर साब गोईंद्वाल साब जा जिन्ने मी ब्यास दी हाद तक जिन्ने मी गुर्ताम ओंदेने शायद उन्ना दे दर्शन देदारे करन दे वास्ते वी सिखानू वीजा लेके जाना पेंदा सो कटना करम नू थोड़ा जा समझन दा चतन करेंगे है ता बड़ी छोटी जी कटना पर ओदे विच सिर्फ असी ए वेखना है कि एक सिख जर्राइल जिड़ा है ओइस देश दे वास्ते किमें दी कालना काल दा है ते किड़ी वड़ी जमेवारी अपने सिर्बसेर ले ले लिन्दा है उन्नी सो पैठ दे विच पाकस्तान दा परदान मंत्री अयूब कान उस दी जड़ी जोजना है क्योंकि एक वरी उस ने सहज़ी एक वख्यान दे विच अपने कुछ संगिया में एगल कैसी के पाकस्तान दी अगली जंग एमद शाह अबदाली दी तरह पानी पद्दे मैदान दे विच होएगी ते पाकस्तान दी जेत दे जशन जड़े ने व लाल के ले दे विच मुनाए जाड़े तकरीबन ऐसी तरह होंदा है दुशमन देशन दे विच जदो जंग होंदी है जदो इस तरह तरह तना होंदा है ता एमें दी बियानबाजी जेड़ी हुंदी है मेरे ख्याल देनल ओ सुबावक ही हुंदी है उनीसो पैठ दे विच अयूब खान ने एक जोजना त्यार की ती क्योंकि उसमों एपता सी के पारत दे चीन दी जेड़ी जंग ओ लगी होई है ते तकरीबन जिनी पारत दे कोल फौज सी अदी फौज जेड़ी है ओ चीन दे बाडर दे उपर सारी जेड़ी है ओ बियस्त सी उस तो बिना जिड़ी बाकी तकरीबन अदी फौज जेकर कुछ शाणियां ते कुछ सेंटरा नो चाड़ दे ये ता बाकी फौज लदाख जमू ते किश्मीर दे विच सी तो उसमों एपता सी के जेड़ा पंजाब वाला पासा है कसूर खेम करन सेक्टर जेड़ा है पाड़े वाले पास से पार्त वाले पास से खेम करन पंजाब वाले पास से ते उद्दर ले पास से बिलकुल सामने पाकिस्तान दा कसूर सो उस नो ये पता सी के कसूर खेमकरन वाले पास से तो पारती हकूमत जेड़ी है ओ बिल्कुल अनजान मी है ताँचा बिल्कुल अब चेतन है ओ इस पक्खों बिल्कुल चेतन नहींगी के एदर भी हमला हो सकता है तो उस ने खेमकरनों ही अदार बना के पाप के जनों सी कही नहीं है कि हमले दा मर्कस जहां सेंटर आफ अटेक उसनों बना के एक अप्रेशन जड़ा सी उश्रू कर दिता उसता नाम रख्या गया तलवार और उदे विच जीड़ी जोजना सी उदे विच तिन पक बड़े एम सी जीड़ी मैं अराम दे विच गाल किती सी के एक सिक जर् दी द्रिड़ता उस दी बहादरी और सारे देश दी जुम्मेवारी देश देव फौजी मुखियां तो कह सकते हो के दूर जाके जह कह सकते हो के उनना दे हुकमा दी अनदेखी करके सारा बोज आपने उपर ले लेना सरदार हरबक्स सिंग जड़ी पाकिस्तानी फाइदेवलों जोजना त्यार किती सी की उदे विच पहला पाक सी के सातलोच ब्यास दा संगम जड़ा हरी के है उदे उपर कबजा कीता जावेगा उस तो बाद दूसरा जड़ा कह सकते हो के उनना दे वदन दा जड़ा रूट सी ओ खेम कर वल्टोह पट्टी अमरसार नो बाइपास कर दे होए रहिया ते रहिये तो ब्यास जड़ी के पार ती हकुमदी सेकेंड डिफेंस लाइन सी उथो तक पहुंच जड़ा तीसरा जड़ा एहम उनना दा सी गा उसी जलंदर पठान कोट हरी के ब्यास पाव के जलंदर ते पठान कोट द सी ते जलंदर दे विच भी जड़ी सी की ओ फाविदा एक कह सक दे हो कि एक वड़ी डिवीजन सी सो ओदे सबांदनों तोड़ देना ते उत्थों फिर लद्याना अंबाला पानी पत और इत्थों सारा चल दे होए अगले अलाके दे विच दाखल हुंदे होए जेत दा के लिए दे उचे मनोना हुण ख्याल करो के जेकर जेस तरह देनाल पारत दी जड़ी फावज है ओचीन या फिर पाकिस्तान वाला जड़ा पहाड़ी खिता है चाहे ओँ असी काल कर सकते हैं लदाक दी जमू कुश्मीर दी सारी फावज ओस पास से जड़ी एत्यान के वो समय दा सांजा पंजाब ए सारा ही उनना दे कबजे हेट आजान दा और पारती फावज दा त्यान खिचन दे वास्ते एक स्तंबर उन्नी सो पैंठ नो एक वक्रा कह सक देओ के अपरेशन जान उनना दी फावजी कार वे जिसनो ग्रैंट स्लैम दा नाम देता गया चंप फावजी जड़ी पहली जो दनीती हुंदी है ओ हुंदी है के ओस अलाके देवच हमले नू रोकिया जाए सो ओस वेले जड़ा पारती फावजी दा मुखी जनरल जड़ा सी ओसी मिस्टर चाओधरी ने ओस से वेले सरदार हरबक्ष सिंग होना नू किया के ओ शंब तो अखनूर सेक्टर वाले पास से शंब साड़े अलाके देवच जानी के पारत वाले पास से ते अखनूर पाकिस साफ्तान वाले पास से के ओस पास से डिफेंस देविच जाके उनना दे हमले दा जवाब देना सरदार हरबक्ष सिंग उनना ने जवाब दे दिता जदो जर्नल हरबक्ष सिंग ने एस गल दा जवाब देता ते उनना ने नाल एक गल रखी के डिफेंस देविच नहीं लड ना दुश्मन देपर हमला आवर होना है इस गालतों हर्बक्षिंग देविच ते ओ समय दे सैना दा जड़ा मुखी सी जनरल चौदरी देविच काफी ज़्यादा कैसा कि दो बैस मुबैसा वी होया सरदार हर्बक्षिंग कह रहा है सीगे के शांब जोडिया सेक्टर जड़ी है ओदे उपर मैंनू लहौर वाले पास से नू वदन दी अजाज़त दिती जावे सैना मुखी इना वड़ा रिस्क लैन नू तियार नहीं सी दुबदा दे विच सी ते उससे वेले जनरल हर्बक्षिंग ने किया कि जेकर तुसी असमरात थो ता मैं देश देव प कि सानू एथे हमला वर रुख जड़ा उपनोना पवेगा जेकर रख्यात्मक रुख देविच डिफेंस देविच रवा गए ता असी हार खावा गए तो एक निती बनाएं गई के लहौर दे उपर हमला कीता जावे पाकिस्तान जेस पासे तो हमला कर रहा सी शाम सेक्टर देविच उदे सारे जेड़े पैटर्न टैंक ने जेड़े अमरीका ने तकरिबन उन्नीसो पंजा तो उन्नीसो भुजा देविच त्यार कीते सी और उ उस वेले सरदार हर बक्सिंग उन्ना ने तेन स्तंबर उन्नीसो पैट देविच एस तारीक नो उन्ना ने देश्टे परदान मंतरी लाल बहादर शाष्टी दे रही एस गल्दी अजाजत ले गई ले ले लेई के जिस पासे उओ चांदे ने उस पासे जड़ा हमलावर रो बुश अलाकेयां दे विच जेड़ा सी का ओ कबजा हो गया और जांगता जेड़ा सी ओ और अरंब हो गया जलंदर दे विच ग्यारा कोर जेड़ा आर्मी कमांडर सी उत्थों दे उन्ना नो क्या गया कि तेन दिशामा दे वल्लों हमला करने हमले दी नगरानी दे वास्ते जेड़ा मुख हैड़कोर्टर सी ओंबाला दे विच बनाया गया जेड़ी सारी नगरानी सरदार हरबक सिंख उना दी कमांड दे अदीन सी और उन्ना नहीं एस हमले दी रूप रेखा तैकिती जलंदर दे विच ग्यारा कोर नो क्या गया के तेन दिशामा दे वल्लों हमला किता जावेगा इशोगिल नेर दे पोल दे उपर कबजा किता जावेगा पंदरा इनफैंट्री जीटी रोड अमरसर राणिया बार्डर तो हंदी होई लहोर वाले पास से तो वदेगी चार माउंटेन ड्वीजन जेड़ी है ओ खेम करन तों क्रास कर दी होई अंतराश्ट हाद नो कसूर वाले पास से जावेगी ते सेवन साथ इनफैंट्री ड्वीजन पिखी वेंड खालडा तों अंतराश्ट्री इस हाद नो पार कर दी होई पाकिस्तान दे अलाके बर्की वाले पास से जावेगी शे स्तंबर नो इना फाज्जा दे वलनो कूज कार देता गया तकरीबन एक गल बड़ी हरानगी वाली है कि सेवन इनफैंट्री ड्वीजन जड़ी है उस ने कुछ अलाके आते कबजा की ता इसे तरह जड़ी पंदरा इनफैंट्री ड्वीजन सी उनने कुछ थामा जिनना ते कबजा की था उते उस नो पाकिस्तान दियां फाजां दा वरोध भी सामणा करना प्याँ कुदरतन है कि जिस देश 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 देपर हमला कीता जन्द है उदी फाज भी अगोस से तरादेनाल वरोध कर दी है कईया थामां देश पर कोछ अलाके जड़े सी अदीन आए कोछ थामां देश असफलता भी मिली चार माउंटें जड़ी सी उन्हें देश पर लगातार स्तारा केंटे बंबारी हुंदी रही ते साथ स्तंबर नो उन्हें पैटन टैंका ने चार माउंटें दी केरापंदी करके फाइरंग करनी शुरू कर दिती दुज्य पास से पाकिस्तान जड़ा सी ओएस दुबदा देविच सी के ओस ने हमले दी शुरू अब आत जड़ी है ओच्छामब जड़ियां वाले पास से तो कीती सी पर होन जड़ो लहौर वाले पास से हमला शुरू हो गया ताह ओस ने जिनने वी अपने पैटन टैंक ज चोग दिती छे ते सत स्तंबर दी रात नू तेरा डोगरा रेजमेंट जड़ी सी ओ अपने कमांडिंग ऑफिसर ते सूबेदार नू छड़ के जंग दे विच्छों पत्रावाच गया कई पल्टना देविच एदेन अलपक दड़मा चगी नाइन जैक रैफल्स दा कमांड अपनी कमपनी समें ती के ते नी लबबा बात देविच जोद्ध दरान नी लबबा अठारा राजबूत ते सत गर्नेडियर जड़ियां रेजिमेंट सी गियां इनना दी जड़ी अद्दी नफरी सी ओ तकरीबन एस पाजदावड देविच फरार हो गई हुन तुसी वेखो के जड़ी एफ फार्मेशन त्यार किती सी सरदार हर बक्सिंग उनाने इनना कुछ पल्टना दे तकरीबन कैसा देओ के टाईक जड़ियां टोटल शे पल्टना सी जड़ियां एस एक्शन देविच एस फार्मेशन देविच यह एस हमले छेसा लायरिया सी ओदे विचो तकरीबन टाई जड़ियां फरार होगी है ते बचियां होई हैं साटी तेन जड़ियां सी कियां उनना ने ही लड़ना सी ते ओस वेले जड़े ग्यारा का और दे कमांडर सी लेफ्टनेट जर्नल जे एस टेलो उनना ने आर्मी कमांडर नों चिठ्थी वीजन जेड़ी एस अलाके दे विच्च है जी दे विच्चों बहु सारे जेड़े फाउजी ने ओ एस पाज़दा उड़ दे विच्च जेड़े पाकस्तान दे पैटर्न टैंकां दा मुकाबला नहीं कर सके ओ छड़के चले गए ने पाव क्यों मैदाने जंग दे विच् ते क्यों ना उसनों बदल दिता जावे सरदार हरबक सिंग नों चिठी मिली चिठी पड़ी ते उससे विले ओजर्ने जिठी नों पढ़के आप इस मैदाने जंग दे विच्च खेम करन आ गया आप जंगे नों चलाके आया और खेम करन सेक्टर दे विच्च सारी जड़ी मैदाने जंग दे विच्च कदी जर्नेल नहीं बदले जंदे कदी फाज नहीं बदली जंदी होनता बस एस अफरा तफरी नों बचाउन दी लोड है अफसरा ते सपाईया नों होसला देन दी लोड है ते जड़ी चार मौंटें दे जड़ी कमांडर आफिसर ने उसरदार गर्बक्सिंग मेजर जर्नल उननों मिले और जिड़े खिंदे होई फाजी सी उननों अकठ्या कीता और खिंदे होई फाजी अनों अकठ्या करनतों बाद सरदार गर्बक्सिंग होना ने एक बहुती जशिली तकरीर देती होन तुसी ख्याल करो ओस जर्नेल दी तकरीर केव कि जन्ग ता महौली बदल दिता किना जोश किनी बहादरी ते केस तरह दे होंसले परे शब्द होनगे ओस सेख जर्रेल दे कि जिसने सारी जड़ी फाँच जी दिच अफरा तफरी मच्ची होई इसी जड़ी होंसला हार चुकी सी ओदे अंदर एक नमा होंसला पार दिता सपा अफरा समेथ ओस अलाके दे विच तनात करके ते जुद नीती समझा के आप खेम करन ते खेम करन तो रहे आगे जिधे के फौज दा इस अलाके दे विच फौजी कारवाईया नो कंट्रॉल करन दा दूसरा मुख अफर सी ओधे जे एस्टिल दोनो सारी कारवाई बारे समझ जाया आठ स्तंबर नो टैंक ना दे वास्ते जड़िया बुरूदी स्रुंगा सी उचार मौंटन ने वशाद दिया और ओही चार मौंटन डिवीजन जड़ी किसे समें पूरी अफरा तफरी दे विच पाज चुकी सी जिदे कई अफर पाज चुकी सी जिनना जिकर के ते ब आज सी लीडरा ने ओना दा जिड़ा सी गा बचा की ता ओ अगले किते विशे दे विच जरूर संजा करागा टैंकां दे वास्ते बुरूदी सुरूंगा मचाईया की या वल्टोहे दे नेडे एक सुवे दे विच पाणी छाड़ दिता गया ते एक पैटन स्कॉाइटन क्या सकते हो के टैंकां दा एक पूरा जथा आसल उतार उत तो बाद चीमा वल्टोहा खुई मैसम पुरा मैमू ते किसान अकठे लाड़ रहे ने ओकेंदे ने के फौई दे मोर्चे जड़े ने उनना तक लंगर पिंड़ा दे किसान पचा रहे ने उनना ने अपने रुखां दे उपर मचान बनाए ने फौजिया नो पता लगे ना लगे पर किसान दे पुत रुखां दे बैठे दूर ते अवाज तो दास्तिन दे सी के जड़ा एस पास से हो जड़ा हमला कीता जा रहा है नाइन जड़ी होर्स आर्मिट तोब खाना उनने बड़े वदिया तरीके देना जवाब देता और ओथे लोकां दी स्थानक लोकां दी मदद देना इसे करके जदो जैजवान ते जैक सां दा एक परगट रूप सी जेस वेले उनना दे जड़े तकरीबन 14 टैंक जड़े सी उत्वा कर देते गे आठ ते नौ स्तंबर दी रात प्रैटन टैंक जिस दे बारे मैं पहले भी दसे है के अमरीका दा बढ़े होया सी उननीस सो पंजाब विंजा दे विचे उतियार कीते गे सी और विच उनना समय दे विचे एक खास जड़ी टेकनीक सी जड़ी आजे ते बड़ी आम हो गी है उसी इन्फरा रेड टेकनोलजी जिदे नाल हनेरे दे विचे अग्जे वदे आज जा सकता सी दूजे पास सी जड़े पारत देको शेर्बन टैंक सी उनना दे विच इन्फरारेड टेकनॉलजी रही सी, सो एस करके हनेरे दे विच्छ वदन दी, उनना दे कौल जड़ी जोगता सी, उनना टाइंक का दे कौल, उदे करके वह बहुत अगे तक वद आए, ते नौ ते दास स्तंबर नू, जड़ी या, फाउज है, उदे हलात बिल्कुल विगड़ चुके सी, जड़ी फार्मेशन है, उद पूरी तरह दे लाल फेर टोट चुकी सी, और एस हलात दियां जड़ी खबरां सी कियां, उस सारे वड़े फाउजी अफसराता के पहुंच चुकी हैं सी, ते पाकिस्तान दी जड़ी पहली आर्मड ड्वीजन है, उद खेम करन पार कर चुकी सी, ते उन्ना दा ने शानना जड़ा, उद ब्यास वाले पास से बदना सी, फाउज दा मुखी, पार्थी फाउज दा मुखी, जे अन चौधरी, उसने नौ स्तंबर नू सरदार हरबक्स शेंगुणा देना, फोन दे उपर गालकात कीती, ते जेड़ी चिठी दा मैं जिकर पहलना कीता है, के ग्यारा कोर्दे कमांडर ने, जेड़ी लिखी सी के चार मौंटें डुईजन दी, जेड़ी अफरात अफरी फैली है, जेड़ी फार्मेशन, जेड़ी सी हो सारी टोटगी है, उसनो दबारा जेड़ा बदलिया जावे, उस चिठी दा हवाला दे के, पार्ती फाइदा मुखी, जे अन चौधरी, सरदार हरबक्ष सिंग होना नो फोन देपर केंदा है, जेसना जिकर उनना ने अपनी किताब इंदा लाइन आफ ड्यूटी दे विच कीता है, के सारी फाज नो ब्यास तक वापस बला ला जावे, ते सरदार हरबक्ष सिंग केंदाने के, जदो मैं फाज दे मुखी दी एगल सुनी, के एं सारा अलाका खाली करके, फाज नो ब्यास तक बला ला जावे, ते उत्य सेकेंड डिफेंस लाइन जेडी है, ओ काइम कीती जावे, अलाका छड़न दा होको मुखी दे रहे है, इन्दा मैं किया कि एक टेक्टिकल आडर्टी हो सकता है, पर जिनना चिर तक मैं खुद मैदाने जंग दे विच जाके, एस सारे हला आदा जायजा नहीं लेंदा, उन्ना चिर तक मैं तहड़े एस हुकम नो नहीं मनदा, उससे मेले फाई दे मुखी, जर्णल चौधरी ने किया कि मैं अमबाले आ रहे हैं, अगले दिन ओ एर फोर्स दे जहाइज दे विच अमबाले पहुंचिया, और बहुत सारी ओथे सरदार हरबक्ष सिंग दे विच, ते चौधरी दे विच, बहुत सारा बहस मुबहसा भी होया, एस दा जिकर, केप्टन अमरेंदर सिंग, पंजाब दा साब का मुख मंतरी, जिड़ा ओस वेले सरदार हरबक्ष सिंग होना दा ADCC, ओस ने भी इस दा जिकर कीता है, के ग्यारा कोर नूँ हुकम दिता गया के ब्यास तक वापस आजाओ, ते सरदार हरबक्ष सिंग ने डाट के एस दा इनकार कार दिता, और इनकार करन दा कारण किंदिन इनकारणा साब, पंजा साब, डेरा साब, करतारपुर साब, एता पहला ही असी गवाज चुके हैं, ते होन तुसी की चौन देओ, के असी अमरे सर, गोईदवाल, खडूर साब, तरंतारं साब, बाबाब काला साब, की इनना गुरता मादे वास्ते भी होना सी अरदास करया करांगे, के जिनना गुरता मनों पंतों पर छोड़ा किया, एश करके मैं तो हड़े होकम नों नहीं मन दा, ते मैं खुद मैदाने जंग देविच जा रहे हैं, ते अगले देन पाव के उससे ही रात, सरदार हरबक सिंग, फिर मैदाने जंग देविच आ पहुंचिया, अग्गे की होया, अग्गे के ते संजा करनदा, जरूर जतन करांगे, के पंजाब दे सरहदी खेतर दे लोका ने केस तरह दे नाल इस जंगनों जितन देविच फाइदा साथ देता, और एदेविच सिख जर्रेनल दी पूम का की सी, सो एन्याक बेंतियां परवान, फटे दी सांज तकार,